हाई फ्रेंड्स मैं अकान्शा जी के विटा कान्शा में आपका स्वागत करती हूँ फ्रेंड्स आज हम हिंदी से अंग्रेजी अनुबाद जो हमारे पेपर पाच कब इसे है वो करने वाले हैं अनुबाद बहुत ही जादा मतलब जिन लोग हिंदी मेडियम से रहते हैं और लोग को अंग्रेजी में प्रॉब्लम होता है उनको बहुत ज़दा बड़ी समस्या आती है मेरे से पी वोट्स लोग जो वाट्स अप पे जुड़े हुए हैं वो बोलते रहते हैं कि मैं अंग्रेजी अनुबाद में बहुत ज़दा प्रॉब्लम आ रहा है तो आप इसको छोड़के भी अगर आता है तो भी आप कर पाएंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं आगे बढ़ने से पहले चनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिगा तक यह आने वाली सभी वीडियो का इंफोमेशन आप तक मिलता रहे हैं फ्रेंस यह मेरा प्रिलिम्स का पैकेज है प्रि प्रिकार से फूरा आपका जो है वो कबर रहे इसी प्रिकार से फ्रेंड्स यह प्रिवेस से पांसल के मेंस के सॉल्ड पेपर हैं यह अगर आप कर लेते हैं तो आपका बहुत सारा जो प्रॉब्लम है मेंस में किस प्रिकार के आंसर आते हैं वो सॉल्व हो जाता है और यह ह प्रिलिम्स का जो टैसी रेदाएगा उसमें आपको डिसकाउंट मिल जाएगा तो चरई हम स्टार्ट करते हैं हमारा आज का जो अनुगाद है वो पढ़ते हैं कि किस पारिम है जो आजका हमारा अनुगाद है वो पन्चायतों के बारे में हैं पहले हम पूरा हिंडी पढ़ लेते हैं उसके बाद हम इसका इंगलिस पढ़ेंगे तो पंचायती जो है वो पंचायते जो है गाउं के इस्तर का एक मूल प्रशासने अंग है बिना गाउं पंचायती गाउं को चलाना मुस्किल है भारत में पंचायटों को इतिहास अती प्राचीन है, रिगूत, काल में वे ये पृचार में थे, अस्तिद्म। थे, भारत में अनेक प्राचीन धरम गुनतों में पंचायटी प्रणाली की कारवधि का वर्लन किया गया है। पहले हम इतने का अनुबाद करते हैं, सबसे पहले पहली लाइन पढ़ते हैं, पंचायते गाउं के इस तरका एक मूल प्रिशासनिक अंग है, सबसे पहले प्रिशासनिक अंग क्या बोलते हैं, वो देख लीजिए, अंग को बोला जाता है और प्रिशासनिक को बोला जाता है administration administrative है न तो इसका क्या हो जाएगा administrative organ पंचायतों को हम बोलेंगे पंचायत बहुत special है कभी भी कोई बहुत special चीज़ या कोई एक single word है जो एक ही है उसके वारे में बात करते हैं तो हम दा लगाते हैं तो पंचायतों के साथ क्या आ जाएगा दा पंचायत है न तो उस starting में इसका क्या हो जाएगा दा पंचायत और यह अपना जो सब्सेट है यह है पूरा पंचायत गाओं के इस्तर का तो इस्तर का इस्तर गाओं का इस्तर इस्तर को हम बोलते हैं लेवल और गाओं को हम बोलेंगे village तो गाउं के इस तरका मतलब क्या हो जाएगा village level है ना और इस तरका का की बात कर रहे है पंचायतों के गाउं के इस तरका बात कर रहे है तो इस पूरे का subset का हो जाएगा the panchites at the blaze levels क्या हो जाएगा panchaitे गाउं के इस तरका मतलब panchaitे the panchait at the blaze levels का एक मूल प्रिसासनिक अंग है एक बोहाइब मतलब बहुत सारी की बात कर रहे हैं बहुत सारी बात कर support है एंड डव्लेग बहुत सारी की बात कर रहे है तो है किसी लीक आजाएगा8 अब देखidée और इस पहली को मैंने सबसे पहले आपको क्या करना है, या subject लिखना है, फिर आपको last में पहुँच जाना है, अब क्या बोल रहे हैं, मूल प्रिसासने कंग है, मूल का मतलब होता है, basic मतलब जड़, तो पंचायती गाओं के इस तरका क्या हो जाएगा, पंचायती गाओं के इस तरका क्या हो जाएगा, अब हमां next lines पढ़ते हैं भारत में पंचायतों का इतिहास अती प्राचीन है अब देखो यहां पे क्या हो रहा है कि इसमें subject क्या है किसके बारे में बात कर रहे हैं पंचायतों की इतिहास के तो इसको पंचायतों की इतिहास को बोलेंगे The History of पंचायती राज बहुत पुराना है, is very the history of panchayat, है ना तो भारत में panchayatों का इतिहाज अती प्राचीन है, ना so ancient, रिगवेदिक काल में भी इनका प्रिचार में अस्तित्म में थी, the history of panchayati राज, institutions, dates back to the rigvedic times, मतब रिगवेदिक टाइम में भी अस्तित्म में थी, exist करती थी, भारत में अनेक प्राचीन धर्म और गरंथों में, panchayati प्रिणाली की कारवधी का वर्णन है, तो हम क्या लिखेंगे, क्या बोल रहे हैं, प्राचीन धर्म गरंथों में, तो many, बहुत से प्राचीन गरंथों में मतलब, बहुत मतलब many, प्राचीन मतलब ancient, और ना सामिल करते हैं तोन और उनकों पंच्याइत के सदस्ट्रा सब्सक्राइट करने, की विधी का वर्णन मिलता है तो उन दिनों में क्या वर्णन मिलता है तो हम क्या वोलेंगे there were established मतलब क्या बताते थे तो there were established method of elections मतलब किस तरह से हम उनको चुनते हैं expulsion मतलब किस तरह से हम उनको निकालते हैं and inclusion of the member of that the opinions of and order were implanted in letter and especially even today तो उस समय क्या होता था उस सम उन दिनों में क्या होता था इस ताइन्स पंचायत पंचायतों के चुनाब पंचायतों के सदसे का निस्कासन और उनको पंचायत में सामिल करने की विडियों का बंडन मिलता है तो बंडन मिलता है को हम हम बोलेंगे describes या established method तो यहां पर हम उन दिनों के these times established methods of inclusion, expulsion, established तो यह हम लिख देंगे इसकी बाद गाओं में पंचायतों का सम्मान होता था क्या बुल रहें गाओं में पंचायतों का सम्मान होता था उनकी बातों का सम्मान होता था आज भी पंचायतों में गाउं की जनता और सासन तंत्र के बीच मुख कड़ी बनी हुई है आज भी पंचायतों में गाउं की जनता और सासन तंत्र के बीच मुख कड़ी बनी हुई है तो आज भी का मतलब होता है even today तो हम क्या लिखेंगे कि आज भी ये बनी हुई है तो हम क्या लिखेंगे जो members होते हैं या जो panchaitे systems होती है panchait में गाउं की जनता और सासन तंत्र के बीच क्या हो लेंगे panchaitे जो है panchaitे remain the sole link of the governing machinery with the rural masses मतलब आज भी जो panchaitे हैं वो गाउं की जनता गाउं की जनता को हम बोलते हैं rural masses और governing machinery सासन तंत्र को हम क्या बोलेंगे governing machinery तो क्या बोलेंगे even today panchaiti remain the sole link of the governing machinery even today मतलब आज भी panchait में panchaits remain the sole link soul link मतलब मुख कड़ी of the governing machinery मतलब सासन तंत्र के बीच मुख कड़ी बनी हुई है फिर 15 माई 1989 को पिधान मंत्री स्री राजीव गांदी ने लोग सभा में समिधान संसोधन will pass किया था तो हम क्या लिखेंगे कोई भी date होती है उसके पहले हम लगाते हैं on तो on May 15 1989 इंडियन PM Mr. Rajiv Gandhi introduced a constitutional amendment bill in लोग सभा तो कब पेस किया था जो 1989 में पेस किया गया था Rajiv Gandhi तो हमने यह कदम इसलिए लाया गया था कि जनता की हितों की रक्षा हो यह क्यों लाया गया था तो the step was taken in order to make पंचायती राज in India and effective यह step लाया गया यह कदम लाया गया तो this step was taken इस रिकार से हम लिख सकते हैं एक प्रभावी बास्तविक प्रतिनिरी संस्था का रूप प्रदान किया जाए किन्तु राज्य सभा में यहां बिल पास नहीं हो पाया और यहां बिल कानून का रूप नहीं ले पाया तो हम क्या लिखेंगे this step was taken in order to make panchaiti raja in India an effective and a truly representative system मतलब यह तरीका है इसलिए लाया गया है तक हम panchaiti raja को और एक प्रभावी बना सके एक बास्तविक प्रतिनिरी संस्था बना सके मतलब एक ट्रूली रिप्रेजनिरी संस्था मतलब बास्तविक मतलब हो जाएगा ट्रूली और प्रतिनिरी संस नहीं हो पाया किन्टू मतलब however the bill could not become a law as the Rajasawa did not pass it. Rajasawa में यह bill पास नहीं हो पाया. इस प्रिकार से यह हमने यह जो अनुवाद है मैंने यह एक बार इसको बोल के बता देती हूँ बूरा on my sorry a second the panchaits at the blaze levels are the basic administrative organs of the country. जो panchaits से हैं गाओं की वो basic administrative mood जो प्रशासनिक तंत्र है देश का. the history of panchaiti raja institution date back to the Rig Vedic times जो panchaiti raja का इतिहास है उनकी जानकारी है वो हमें Rig Vedic times से मिलती है many ancient scriptures जो बहुत सारे जो प्राची धरम ग्रंत है describe the modules of rendi of a panchait ने बताते हैं कि panchait system कैसे काम करता था operate कैसी है और प्रेंडी का मतलब इसकी गतिविगिया कहती कैसी थी there were established method of election यहां पे इस समय की जानकारी कहां उनका कैसे चुनाब होता था कैसे उनको अंदर निक्नुक्ती होती थी कैसे उनको निकाला जाता था all the members of their opinion and orders were implanted in later and spirit event अब बोल रहे हैं कि spirit एश्परेट है इसके इवन तुडे नेक्स लाइन में तो अब वो क्या वो रहे हैं कि उनके जो राय हैं उनको माना जाता था उनकी राय को रखा जाता था इस सब चीजों कि विद्यों के बारे उनकी राय और उनकी आजेसों का पूरी तरह पालन होता था यह इसमें बताया है कि of their opinion and orders were implanted in later and spirit इसके बद even today panchaiti remained the sole link of the governing machinery जो अभी का जो समय अभी भी क्या है कि जो panchaiti है sole link मतलब होता है mukh kari बनी हुई है governing machinery मतलब governing machinery का मतलब है saasantantra with the rural masses rural masses मतलब होता है grameen जो जनता है उनके बीच एक social kari बनी हुई है और माई 15, 1989 अंडियान पिया मिस्टर राजीव गांधी इंट्रोडियूस्ट एक constitutional amendment वे लिंदा लोगसवा 15 माई उन्यूस नवासी को मिस्टर राजीव गांधी ने एक bill pass किया था लोगसवा में जो कि इसी के बारे में था जो राजीव गांधी लोगसवा में समयधान संसुद्र का इस पर विल पाइस कि तो जो हमने आगे पड़ा कि लेकिन वह इंप्लिमेंट में नहीं आ पाया इस परिकार से हम अपना अनुबाद कर सकते हैं ऐसे और बहुत सारी अनुबाद में आपके लिए लेकि आओंगी मैं एक इंग्लिस का एक नया चैनल बनाने का सोच रही हूँ उसमें जितने भी अनुबाद है अनुबाद से समधे जो प्रॉब्लम है वो उस वीडियो उसक करते हैं ओके फैं सिंक्यू